दोस्तों मैं सलामुद्दीन। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है ये 18650 लिथियम सेल, इसे हम किस तरीके से चार्ज करें कि हमारा ये सेल जो है काफ़ी टाइम तक चले और ख़राब ना हो। तो दो तरीका है दोस्तों। एक तरीका तो डायबोर्ड वाला है, आप डायबोर्ड का एक पॉइंट किसी भी प्लस या माइनस पे जोड़ के और किसी भी चार्जर से इसको चार्ज कर सकते हैं। लेकिन इसमें क्या होता है दोस्तों कि डायबोर्ड से हमारा जो है कनेक्शन, जो सप्लाई रहती है वो बैटरी में जाती रहती है। अगर ज़्यादा टाइम हम लगा देंगे तो क्या हमारी बैटरी जो है ख़राब होने का चांस रहता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक दूसरा जुगाड़ बताएंगे, उससे आपकी बैटरी सेफ रहेगी और काफ़ी टाइम तक चलेगी। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पास ये सैमसंग का बैटरी है और इसका जो ऊपर का भी जो लगा रहता है पॉइंट, यही हम निकाल के और इस बैटरी में यानी जोड़ेंगे। तो हम किस तरीके से इसको लगाएंगे दोस्तों, ये आप देख सकते हैं। इसको पहले मैं प्लस माइनस को हटा लूँगा इस बैटरी से फटाफट, उसके बाद में इसका कनेक्शन मैं बताऊंगा। ये दोस्तों बहुत अच्छा वर्क करता है और काफ़ी लंबे समय तक ये आपका चलेगा और अच्छे से ये काम करेगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं बैटरी वाला एक प्लस और एक माइनस है, तो प्लस प्लस को और माइनस माइनस को हम पहले कुछ जोड़ लेंगे, उसके बाद में आगे का आपको बताएंगे कि कैसे हमें बैटरी में इसको जोड़ना है। तो मैंने दो वायर ले लिया है दोस्तों, एक हमारा रेड है और एक ग्रीन है। तो ये आप देख सकते हैं मैंने एक वायर को जोड़ दिया है फटाफट और दूसरे को भी कुछ इस तरीके से हम जोड़ लेंगे। और जोड़ने के बाद में बैटरी पे हमें प्लस माइनस करके जोड़ना होगा। तो ये दोनों वायर हमने जोड़ दिया है। अब इसको हम बैटरी पे जोड़ लेंगे दोस्तों, उसके बाद में आपको बताएंगे इसका कनेक्शन कि आपको कैसे इसमें मेकिन वायर निकाल के और कैसे इसको चार्ज करना है सेल को। तो हमें कुछ इस तरीके से इस पे ऐसे जोड़ देना है बैटरी पे, ये दोनों वायर को कुछ इस तरीके से आपको भी जोड़ लेना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने कुछ इस तरीके से जोड़ दिया है, ये देखिए। और उसके बाद में ये दो पिन हमने सोल्ड कर दिया था ताकि हमें वायर लगाने में आसानी रहे, ये आप देख सकते हैं। तो इस पे हम दो वायर लगा के आपको टेस्ट करके दिखा देंगे कि ये हमारा वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो दोस्तों हम इस पे फटाफट वायर जोड़ लें, उसके बाद में आपको चेक करके दिखाएंगे। तो दोस्तों मैं पहले आपको चेक करके दिखा दूं, फिर वायर जोड़ लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं जो हमने पॉइंट मोबाइल के बैटरी वाला लगाया था, ये पूरी अच्छी तरीके से काम कर रहा है और ये हमारी बैटरी को सेफ रखेगा और काफ़ी टाइम तक ये चलेगा, बैटरी ख़राब होने का चांस नहीं रहेगा। अभी बैटरी में इतना चार्ज है। और दोस्तों आप चाहे तो इस तरीके का जुगाड़ और जैसे मोबाइल का बैटरी आता है उसमें भी कर सकते हैं या 18650 में भी कर सकते हैं। और जो काली वाली बैटरी आती है इमरजेंसी में लगती है उसमें भी ये जुगाड़ कर सकते हैं। ये बहुत अच्छा काम करता है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों मैंने दो वायर निकाल दिया, आप इससे चार्ज कर सकते हैं और किसी भी चीज़ में यूज भी इसी से वायर से कर सकते हैं।
तो दोस्तों ये आपको जो प्लेट रहता है, पॉइंट जो रहती है लगाया है जो हमने, ये आपको फ्री में मिल जाएगा। जो ख़राब मोबाइल बैटरी रहती है उसी में की निकाल के आप इसको इजीली चला सकते हैं। और दोस्तों ये हमारी जो बैटरी रहेगी इसका जो है लाइफ काफ़ी टाइम तक चल जाएगा। तो दोस्तों वीडियो छोटा है लेकिन बहुत वीडियो में जो नॉलेज दी गई है आशा करते हैं आपके बहुत काम आएगा। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना।